अवैद कबजों को हटाने के प्रदेश हाई कोट के सक्ट आदेशों के बाद नगर निगम शिमला की नींद एक बार फिट टूटी है निगम ने आदेशों पर अमल करते हुए पूरी टीम को लेकर शहर के राम बजार और लोर बजार में अवैद कबजे हटाए के निगम ने अवैद निर्मान को हटाने की मुहिम तेश कर दी है प्रदेश हाई कोट ने नगर निगम को दिवाली से पहले तुरंत अवैद निर्मान तोने के आदेश दिये थे लेकिन राजनीतिक दखल के चलते निगम अवैद निर्मान पर हाथ नहीं डाल रहा था नगर निगम शिमला के सहायक आयुक्त ओम प्रकाश ठाकुल का कहना है कि तैय बजारियों को यहां बैटने की जगा दी गई थी लेकिन नोनों ने यहां प्लाई बोट के धांचे त्यार कर लिए इन अवैर निर्मान को हटाने के नोटिस जारी किये गे जब ये निर्मान नहीं हटाई गए तो निगम की टीम बुलाकर इनको हटाना पड़ा कोट के आदेशों के बाद निगम ये कारवाही कर रहा है जो जारी रहीगी क्योंकि अवैर निर्मान से शिमला के रास्ते तंग हो गए है इनको दोबर हमने टाइम दिया था कि ये चोट मुल्सबल कापेशन के संग्यान में आया था कि यहां पर सेमी पक्की स्ट्रक्टर्स बनाई हैं जिसमें प्लाइवूद लगाया हुआ था तो इनको हिदाय दी गई थी कि जिस स्थिटी में हमने इनको दुकाने देखी उसी स्थिटी में होनी चाहिए तो कुछ लोगों ने पहले कल शाम पर कर लिया तो कुछ रह गये थे जो अभी लगे ही करने उनकी हम भी साहता कर रहे हैं और अच्छी बात हो यह है कि उन्होंने सबने अपने आप भी बहुत सारा काम कर लिया प्रसाशन को कोई सख्स कारवाई नहीं करने पड़ी अजिए पड़ी वाले चेंज की अजिए बसक्राइट को तरह है वह जिस पॉइंट पे थे वहां थोड़ा सा लोगों ने भी कहा था ट्वालेट भी था वहां पर और वह बसेंट शील या बाक्टी तो वेहिकल थे उनके लिए भी प्रॉलम हो रही ही इसलिए उनको साइड अच्छी जगार दिया और लेटर निगम पृत संकलब है जो हमारे बेंडर्स में उनकी उनको बसाने के लिए तरुकार जैसे जैसे अगर आपने देखा हुगा सब्की मंदी के पास की एक बेंडर्स जोन की बिल्डिंग बन रही है उसमें भी कुछ को रहाबिलिटेट करे और भी काफी स्टानों पर इनको भी है दिते हैं। अमीता सोनी की रिपोर्ट।